नमस्कार SP News के सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। कि इस घटना को लेकर निंदा हो रही है। वहीं महंगाई को लेकर अखलेश यादों ने कहा है कि यह महंगाई को लेकर बात नहीं करते हैं क्योंकि अपने लोगों को पेट्रूल डीजल बिकवा रही हैं। जनतापाटी से किसानों से बादा किया था भारती जनतापाटी ने किसानों के याद दोगनी होगी। नहीं आज किसान अपने मक्का को सडकों पर सुखाने में मजबूर है क्योंकि उसको सही रेट उसके नहीं मिले। वहीं टबाटर की विरोध को लेकर जब एक दुकादार ने विरोध करना चाहा तो सरकार ने उठा कर उसको बंद कर दिया। कि देश की दो तिहाई जनता भारती जनता बाटी से नाराज है। किसान को भरोसा दिलाया कि उसकी आए दोगनी होगी। आप सडकों पर चले जाएं किसान अपनी मक्का सुखा रहा है। जो उसको लाब जो उसकी मदद होनी चीथी सरकार के मात्यम से वो नहीं हो पा रही है। महंगाई लगातार बढ़ती चली जा रही है। और अगर कोई महंगाई पर सवाल उठाता है तो उसे जिल भीज रहे हैं। और उसके लिए एक उधारण है कि वारणासी में टमाटर को लेकर के जब आंदूलन किया। परदान मंती जी के शेत में तो अधिकारी इतने नाराज हो गए। अधिकारी सरकार को खुश करना चाहते थे। उन्होंने दुकंदार और उसके बेटे को जेल भीज दिया। और टमाटर की दुकानों पर पुलिस लगानी पड़ गई। टमाटर की कीमत नहीं कम करनी सका। टमाटर की दुकान पर लूट से बचाने के लिए पुलिस लगा रहे हैं। आप बताओ कहीं कि कल जाओ अधरक क्या हिसाब मिल लही है। मिर्च क्या हिसाब है। और सवाल यह कि क्या यह मुनाफ़ा सबजी बेशने वालों को मिलना है। या पैदाबार करने वाले को मिलना है। यह सरकार जानबूच करके अपने लोगों को मुनाफ़ा कमाने दे रही है। डीजल पैट्रॉल इसलिए महेंगा है क्योंकि सरकार अपने लोगों को मुनाफ़ा कमाने की छूट दे रही है। बिजली इसलिए महेंगी है क्योंकि सरकार ने बिजली बनाने के कारखान नहीं लगाए और जितनी भी जरुरत की चीज़ें आज सब महेंगाई का कोई जवाब नहीं बरोजगारी चरम सीमा पर और कानू वस्त पूरी तरीके से धुस्त आप इने लोगों ने देखा होगा कि सरीके से वोट की लूट हुई थी चेर्मेनी के चुनाओं में सरकार ने और सरकार के लोगों ने मिलकर के और खासकर भारते जगता पार्टी के लोगों ने मिलकर के वोट की लूट की केवल एक जगह नहीं हर जगह उन्होंने की और अब जो मनीपूर का मामला आया है मनीप जैसे घटना इधर कहीं दुनिया में नहीं हुई होगी इस घटना ने भारत की प्रदस्टा दुनिया में गिराई है हम आप सब जो आज के जमाने में रह रहे हैं ऐसी तस्वीरें वीडियो देखते हैं तो हम लोग का सर शरम से जुग जाता है कोई कल्ब ना कर सकता है वो किसी की मा बहन बेटी रही है और ये मुख्यमंत्री का वहां के कहना के ये कोई एक घटना नहीं हुई है तो सोचिए दिल्ली वालों के पास बड़ी बड़ी इंटेलिजन संस्थाएं हैं आखिरकार वो संस्थाएं क्या काम कर रही थी क्या पता था दो महीने से लगाता या पहले से ये घटना हो रही थी, अगर मनीपुर की घटना हुई है, तो RSS की जो नफरत फैलाने की राजनीत है, RSS की जो बाट करके राज करने की जो नीती है, और भारती जंता पार्टी की बोट की राजनीत की वज़े से मनीपुर में ऐसी घ हुमाए गया ना केवल आम लोग वल्कि वह माताएं बहने वह महिलाएं जिन्होंने कभी भार्दी जन्ता पार्टी को बोट दिया था वो भी ऐसी घटना दे करके आक्रोसित है इसमें भार्दी जन्ता पार्टी का सफाया होना निश्यत है देखे जहां कहीं भी इस तरह के मामले आरें सरकार को कारवाई करने चाही है और आपको याद होगा हाला कि बिवादित बात को मैं नहीं कहना चाता हूँ ऐसी बात को नहीं कहना चाता हूँ जिससे कहीं बिवाद बढ़े एक समय था जब फूलन देवी के साथ अपमान हुआ तो सोचिए आज भी वो खाई पठ नहीं पाई है तो इसलिए सकार के लोगों को सोचना चीज इनके हाथ में सत्ता है कि ऐसी घटनाएं नहों और भारती जन्ता पार्थी मनीपूर में जो घटना हुई है उसके लिए माफी मांगे देश की महलाओं से कि एंडिये थक गया है एंडिये की हवा निकल चुकी है और हवा इसने निकल चुकी है का उन्हें जो कोई मिल जा रहा है उसको शामिल कल दे रहे हैं अगर आप बता दो यह सोक के पेड़ को शामिल करने से बीजेपी को बोट मिल जाएगा तो इस असो के पेड़ को खोद ले जाएंगे और ये खोद ले जाएंगे हम दे देंगे चिंता मुत कर चोर होगा बीजेपी वाला इस लिए मैं कहना चाहता हूं जे चोरी हो जाएगी पैसे की अभी खिलवा देंगे याँ अधर मिलने आजा उधर से आजा इसलिए मैं कहना चाहता हूं कि बीजेपी के लोगों को पता है कि अब सक्ता में आने वाले नहीं है मेंगाई चरम सीमा पर विरोजगारी चरम सीमा पर किसान दुखी वेपारी दुखी मजदूर को कोई मदद नहीं मिली और जिस तरह सरकार काम कर रही है जिला स्पताल में किसी गरीब का इलाज नहीं हो पा रहा है मेडिकल कॉलेज मेडिकल कॉलेज बोलने हैं ये बना रहे हैं पूरे उत्तवदिस में कहीं भी एक ऐसा जिला स्पताल नहीं बनाया जिसमें गरीब का इलाज हो रहा हो ये सरकार बताए कि कहीं भी एक जिलास्पताल बनाया हो जिसमें इलाज गरीबों का हो रहा हूँ क्या चीज़ कि मैंने आप से क्या का हमारे पत्गार साथी ये बीजेपी का जाल है कि कुछ नाम आप लुगे मातिम से बिलवाते हैं सवाल उनका नहीं है सवाल یہ है कि मुखिमंती जी ने ये कहा कि सड़कों पर सांड नहीं होंगे बताओ सांड कहां चले गए सड़कों पहें के नहीं है बताओं मुख्यमंती जी ने कहा कि सांड सड़क पर नहीं होंगे और हम बताएं आपको अरे पत्काई भादियो ये समझदारे के ना समझ हैं ये ही नहीं पता मुझे मुख्यमंती जी ने कहा कि 30 करोड पेड लगाएंगे ए बेटा सुने ये भाजपाई किस तरीके से पैसा लूटते हैं ए रुजवा भाई बीजे पी कह रही है और पेड लगाएंगे 35 करोड आप लो भी गए होगे तस्वीर लेने 35 करोड पेड़ों की जो पहरे लगे थे वो कागज में लगे थे ये लगे वो भी कागज में लग रहे हैं और मुख्यनती जी ने कहा कि इसमें ट्रीकाड लगाए जाएगा अगर 35 करोड पेड़ों में 35 करोड पेड़ों में ट्रीकाड लगेगा 1000 रुपए का तो बताओ क्या कीमत होगी कितने होंगे पैसे 35 करोड अरे जो सरकार सांड ना हटा पा रहे हो वो ट्रीकाड के लिए 30 सजा कोड खर्च करेगी पैसा जिनके पास कोई पैसा नहीं इसलिए इनसे बचो ये जूट बोलने वाले लोग है ये एवी बीपी को सिख्षा लगता गोरकपुर में मिली है ये गोरक धंदा चलना है ये बीजेपी के लोग मखानों पे कपचा कर रहे होंगे और प्लॉटों पे कपचा कर रहे होंगे खेतों पे कपचा कर रहे होंगे जो गडवंदन बन गया है यही गड़मंदर आगे चलता रहे गड़ा है। यही गड़मंदर आगे चलता रहे गड़ा है। इनके पास कोई नया पता नहीं है। यह बिरुजगारी पर बात नहीं करेंगे। महंगाई पर बात नहीं करेंगे। जिस तरीके से बिजली महंगी आ रही इसमें बात नहीं होंगे। जो आम लोग हैं। उनके इलाज की सुविदा, उनके जीवन की सुरच्छा और जो मूल भूस मस्या हैं। उन सवालों पर ये बहस नहीं करना चाहते हैं। क्योंकि पूरा पैसा लूट लिया गया। कल मैं बुंदेलखंड एक्सप्रेस वे चलना था। जो लोग दूसरों की जाच के लिए कहते थे। वो अपनी जाच क्यों नहीं करा रहे। पूरा बुंदेलखंड एक्सप्रेश खोदा पड़ा हुआ है। हमारे पास इतने प्रधानमंत्री हैं। सब प्रधार मंत्री बन सकते हैं और कहीं ने कहीं उन्हों ने अपने प्रदेश में अपने प्रेस के साथियों का बहुत बहुत धनिवाद देना चाहता हूँ कि आप लोगों से हम मुलाकात करने का मौका मिलना है मैं डॉक्टर गान जी और उनके परिवार के कारकम में शामिल होने आया हूँ और इसके मात्यम से अपनी पार्टी के वरिश निता सेटन के और बड़ी संख्णा में आप लोगों के साथ उनसे भी मुलाकात हुई जा रही है जहां तक मेहनपुरी और आसपास की रोगसवाओं का सवाल है मैंने पहले भी का और फ़र कहता हूँ कि देश की दो तिहाई जनता भार्टी जनता पार्टी से नराज है किसान को भरोसा दिलाया कि उसकी आय दोबनी होगी आप सड़कों पे चले जाएं किसान अपनी मक्का सुखा रहा है जो उसको लाब जो उसकी मदद होनी चीदी सरकार के मात्यम से वो नहीं हो पा रही है महंगाई लगातार बढ़ती से लिजा रही है और अगर कोई महंगाई पर सवाल उठाता है तो उसे जेल भीज रहे है और उसके लिए एक उधारण है कि वारणासी में टमाटर को लेकर के जब आंदोलन किया बुदान मंती जी के शित में तो अधिकारी इतने नाराज हो गए अधिकारी सरकार को खुश करना चाहते थे उन्होंने दुकंदार और उसके बेटे को चेल भीज दिया और टमाटर की दुकानों पर पुलिस लगानी पढ़ गई और सवाल ये कि क्या ये मुनाफ़ा सबजी बेशने वालों को मिलना है या पैदाबार करने वाले को मिलना है ये सरकार जानबूच करके अपने लोगों को मुनाफ़ा कमाने दे रही है डीजल पेट्रॉल इसलिए महंगा है क्योंकि सरकार अपने लोगों को मुनाफ़ा कमाने की छूट दे रही है बिजली इसलिए महेंगी है क्योंकि सरकार ने बिजली बनाने के कारखाने नहीं लगाए और जितनी भी जरूरत की चीजे आज सब महेंगाई का कोई जवाब नहीं गुरोजगारी चरम सीमा पर और कानू वस्था पूरी तरीके से द्वस्थ आप इन लोगों ने देखा होगा किस तरीके से वोट की लूट हुई थी चेरमेनी के चुनाओं में सरकार ने और सरकार के लोगों ने मिलकर के और खासकर भार्टी जन्ता पार्टी के लोगों ने मिलकर के वोट की लूट की किवल एक जगे नहीं फर जगे उनों नहीं और आप जो मनीपुर का मामला आया है मनीपुर जैसी घटना इधर कहीं दुनिया में नहीं वी होगी इस घटना ने भारत की पर्दस्टा दुनिया में गिराई है हम आप सब जो आज के जमाने में रह रहे हैं ऐसी तस्वीरें वीडियो देखते हैं तो हम लोगों का सब शर्म से जुख जाता है कोई कल्वना कर सकता है वो किसी की मा बेहन बेटी रही है और ये मुख्यमंत्री का वहां के कहना कि ये कोई एक घटना नहीं हुई ऐसी तमाम घटने हुई है तो सोचिए दिल्ली वालों के पास बड़ी बड़ी इंटेलिजन्स संस्थाएं है आखिरकार वो संस्थाएं क्या काम कर रही थी क्या संस्थाओं को नहीं पता था दो महीने से लगाता या पहले से ये घटना हो रही थी अगर मनीपुर की घटना हुई है तो RSS की जो नफरत फैलाने की राजनीत है RSS की जो बाट करके राज करने की जो नीती है और भारती जन्ता पार्टी की बोट की राजनीत की वज़े से मनीपुर में ऐसी घटना हुई जहां महलाओं को इस तरीक से घुमाए गया न केवल आम लोग बलकि वो माताएं बहनें वो महलाएं जिन्नोंने कभी भारती जन्ता पार्टी को बोट दिया था वो भी ऐसी घटना दे करके आक्रोशित है इसमें भारती जन्ता पार्टी का सफाया होना निश्यत है देखे जहां कहीं भी इस तरह के मामले आरें सरकार को कारवाई करनी चाही है और आपको याद होगा हाला कि बिवादित बात को मैं नहीं कहना चाहता हूँ ऐसी बात को नहीं कहना चाहता हूँ जिससे कहीं बिवाद बढ़े इस समय था जब फूलन देवी के साथ अपमान हुआ तो सोचे आज भी वो पाई पठ नहीं पाई है तो इसलिए सरकार के लोगों को सोचना चाही जिनके हाथ में सत्ता है कि ऐसी घटना नहों और भारती जंता पार्टी मनीपूर में जो घटना हुई है उसके लिए माफी माँचे देश की महिला हो किसी NDA हो गया ठक गया है NDA की हवा निकल गई NDA की हवा निकल चुकी है और हवा इसनिये निकल चुकी है का उन्हें जो कोई मिल जा रहा है उसको शामिल कल दे रहे है अगर आप बता दो कि असोग के बेड को शामिल करने से B.J.B को बोट बिल जाएगा तो इस असोग के बेड को खूद लिजाएगे वो और ये खूद लिजाएगे हम दे देंगे चिंता मुद्गार चोर होगा B.J.B वाला B.J.B की सरकार अपनी जेवों पे हाथ रख लो जे चोरी हो जाएगी पैसे के अभी दिलवा देंगे जाए उधर मिलने आजा उधर से आजा इसलिए मैं कहना चाहता हूँ कि बीजेपी के लोगों को पता है कि अब सक्ता में आने वाले नहीं हैं महिंगाई चरम सीमा पर विरोजगारी चरम सीमा पर किसान दुखी वेपारी दुखी मलतूर को कोई मदद नहीं मिली और जिस तरह सरकार काम कर रही है जिनास पताल में किसी गरीब का इलाज नहीं हो प एक ऐसा जिलास पताल नहीं बनाया जिसमें गरीब का इलाज हो रहा हो ये सरकार बताए कि कहीं भी एक जिलास पताल बनाया हो जिसमें इलाज करीबों का हो रहा हो क्या चीज़ लेके मैंने आप से क्या का हमारे पत्गार साथी ये बीजेपी का जाल है कि कुछ नाम आप लों के माद्दम से बुलवाते हैं सवाल उनका नहीं है सवाल ये है कि मुख्यमंती जी ने ये कहा कि सड़कों पर सांड नहीं होंगे बताओ सांड कहा चले गए सड़कों पहें के नहीं है बताओ मुख्यमंती जी ने कहा कि सांड सड़क पर नहीं होंगे और हम बताएं आपको अरे बद्गार भारी हो ये समझदार है के ना समझ है ये ही नहीं पता मुझे मुख्यमंती जी ने कहा कि 35 करोड पेंड लगाएंगे बेटा सुने ये भाजपाई किस तरीके से पैसा लूटते है ए रुज़ा भाई BJP कह रही है और पेंड लगाएंगे 35 करोड आप लोग भी गए होगे तस्वीर लेने 35 करोड पेड़ों की जो पहरे लगे थे वो कागज में लगे थे ये लगे वो भी कागज में लग रहे है और मुख्यमंती जी ने कहा कि इसमें ट्रीकार्ट लगाए जाएगा अगर 35 करोड पेड़ों में 35 करोड पेड़ों में ट्रीकार्ट लगेगा एक हजार रुपए का तो बताओ क्या कीमत होगी कितने होंगे पैसे 35 करोड अरे जो सरकार सांड ना हटा पारे हो वो ट्रीकार्ट के लिए 35 करोड घर्च करेगी पैसा जिनके पास कोई पैसा नहीं इसलिए इनसे बचो ये जूट बोलने वाले लोग है ये एबी बीपी को सिख्षा लगता गोरकपुर में मिली है ये गोरक धंदा चलना है ये बीजेपी के लोग मजानों पे कप्जा कर रहे होंगे और फ्लॉटों पे कप्जा कर रहे होंगे खेतों पे कब्चा कर रहे हूंगे जो गड़बंदन बन गया है यही गड़बंदन आगे चलता रहे गाए फिलहाल की खमरों में इता हैं आप देखते रहें एस बी न्यूज